जहां हुई स्त्री टू की शूटिंग, वहां सच में है प्रेतात्माओं का साया। लोगों ने बाल खोलने और इत्र लगाने को किया था मना, शूटिंग के दौरा नाखिर ऐसा क्या हुआ। देर सो साल पुरानी हवेली में हुई शूटिंग, क्रू मेंबर्स को हुए डरावने एक्स्पिरियंसेस। दोस्तों, ओडियंस जिस फिल्म का पिछले 6 साल से इंतजार कर रही थी, वो लॉट आई है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म स्त्री 2 का धमाकेदा ट्रेलर लॉंच हो चुका है, ट्रेलर को दर्शकों का जबरदस रिस्पॉंस मिल रहा है, लेकिन दोस्तों कि आपको पता है कि स्त्री 2 की शूटिंग जिस लोकेशन पर हुई, वो वाकई में एक हॉंटेड किला है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म स्त्री 2 में भी जिस किले में स्त्री के हॉरर सीन्स की शूटिंग हुई है, वो देड़ सो साल पुराने भोपाल के किले में हुई है। अध्यक्ष ने इसकी वास्तुकला से प्रभाविद होकर इसका नाम ताज महल रखने का सुझाओ दिया था। बना जाता है कि शा जहां की बेगम ने अपने जीवन के आखरी दिन महल के अंदर अकेले बिताये थे, अपने परिवार में हर किसी से यहां तक की अपनी बेटी से भी अलग। सूत्रों के अनुसार परियटकों ने इस महल में एक महिला को सफेद कपड़ों में खिड़की से दूसरी खिड़की तक जाते हुए देखा है, जिसके बाद यहां पर किसी आत्मा की पुष्टी हुई थी, वही एक बार इस महल का बड़ा हिस्सा गिर गया था, जिसके अलिवुड के एंकाउंटर विद दे पैरनॉर्मल में बोपाल के एक स्केडियूल के दौरान का किस्सा शेर किया गया है, तब फिल्म की टीम एक रात पुराने किले में शूटिंग कर रही थी, जबकि वहां सब को बताया गया था कि वो किला भूतिया है, पर्फ्यूम ना लगाने और eight पैदा ना करने की चेतावनी, बताया गया था कि किसी वजास से वहां उस समय टीम को पर्फ्यूम ना लगाने और और किसी भी तरह का धुवा पैदा ना करने की चेतावनी भी दे दी गई थी, इसके अलावा उने उसखिले में कभी भी अकेले ना रहने की चेताओं नहीं मिली थी, बाकी लोगों से थोड़ा दूर बैठा था टेक्नीशन, बताया गया कि उस समय वहाँ जो लाइटिंग टीम काम कर रही थी उसका एक टेक्नीशन बाकी लोगों से थोड़ा दूर बैठा था, आधी रात का समय था और डियो पी अमलेंदू चौध सेट की लाइटिंग में कुछ बदलाव चाते थे और एक दीवार पर बैठे हुए देख रहे थे कि अचानक चीख निकली, लाइट मैंड ने कहा कि उससे धक्का दिया गया था, राज कुमार राओ जो उस समय गटना स्थल पर मौजूद नहीं थे लेकिन बाद में उन्हो कि आसपास कोई मौजूद नहीं था, लेकिन वो जित पर अड़ा था, हालां कि वहाँ क्रूर ने काफी खोजबीन की, लेकिन किसी का पता नहीं चल सका